बल्ले का निशान जीत की पहचान कौमी एसम्मली में तहरीके इंसाफ की 110 नशिस ने पक्की इलेक्शन कमिशन ने कौमी एसम्मली के 270 में से 251 हलकों के नताइज जारी कर दिये मुस्मिक नून की 63 और पीपल्स पार्टी की 42 नशिस ने पंजाब में नून या जुनून शेर को 127 और बल्ले को 118 नशिस्तों पर बरतरी पंजाब एसम्मली के भी 295 नताइज जारी इमरान खान ने एक बाल से 5 विक्टे उडा दी साध रफीक का शिकार किया शाहिद खाकान को पविलियन भीजा अकरम दुरानी और अली रजा आबदी भी पिच पर ना ठहर सके यही नहीं तहरीक इनसाफ ने कराची भी फता कर लिया तीर और पतंग का सफाया किया बिलावल और फारुग सतार का धड़न तखता गड़ दिया मुझार जो हलका चाहें खोलने को तयार हैं इमरान खान ने जीत के बाद कौम से पहले खताब में बड़ी पेशकश कर दी वजीर आजम हाउस के बजाए मिनिस्टर इंकलेव में रहने का ऐलान कर दिया कहा सियासी इंतिकामी कारवाई नहीं होगी खारजा पॉलिसी कैसी होगी गाइट लाइन दे दी भारत एक कदम बढ़ाए हम दो कदम बढ़ाएंगे अमरीका से तालुकात में तावाजन लाएंगे इमरान खान का अमरीका और पड़ोसी ममालिक के साथ तालुकात बेहतर बनाने का आजम भारत को मसला कश्मीर पर मुजाकरात की पेशक्ष कर दी सब को मुतफिक करना चाहेंगा इलेक्षन नताइच तसलीम नहीं एमेमे ने आज मुल्क गीर एहतजाज की कॉल दे दी इसलामबाद में ओल पार्टीस कान्टरेंस तलब इलेक्षन का रदम करार देने के लिए तहरीक पर तमाम जमातों को काईल किया जाएगा मौलाना फजल ररह्मान की प्रेस कान्टरेंस नू लीक कभी ओल पार्टीस कान्टरेंस में आएंदा का लाहें अमल देने का एलान पीपल्स पार्टी का इजलास भी आज होगा सबसे बड़ा सियासी मारका सबसे बड़ी ट्रांसमिशन पहले वोट से पहले नतीजे तक मुल्के कोने कोने से हर हलके की खबर जानदार और बेलाग तद्जिये जादूई वाल के ज़रिये पूरे मुलका सियासी नक्षा कौन कहां से जीता तारीख में पहली बार जदीद टेकनोलजी का बहतरीन इस्तमाल सियासी लीडर्स का रदे अमल इमरान खान की सेल्फियां समा की नौन स्टॉप नश्रियात अवाम में बेहत मगबूर मौनसून बादलों का एक और स्पेल पंजाब के कई शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश जारी शेखुपूरा में मकान की च्छट गिर गई मिया बीवी और बच्चा जान से गए मुजफराबाद में बारिश के बाद नदीनालों में तुग्यानी वादी लीपा में सैलाव से मकानात और फसले तबा के पी, जोब, खलात, गिलकित बलतिस्तान और कश्मीर में बारिश की पेश कोई और आज चांद का हुसन फिर गहना जाएगा रवाद सदी का सबसे तवील चांद ग्रहन आज होगा पाकिस्तान में रात आठ बजे से सुब चार बजे तक देखा जा सकेगा